हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तू माई चैनल आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चों के अंदर जो कैल्शम की कमी हो जाती है तो आप किस तरह से पता लगा सकती है क्या क्या सेंट्रम्स होते हैं कौन से लच्छण हैं जिससे आप पता लगा लेंगी कि आपके बच्चे में क कैल्शम की कमी तो नहीं है क्योंकि अगर बच्चों में कैल्शम की कमी होगी तो उनको बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं तो इसलिए अगर आपको यह चीज़े पता होंगी तो आपको असानी होगी और आप कैल्शम की कमी दूर करके अपने बच्चे की वह परिशानी दूर सकती है तो सबसे पहले में बात कर्ते हूँ बच्चों कि कमी के जो लक्षड होतें उनके बारे में जिससे आप पता लगा लेंगी आपके बचे में कालिश्यम कमी तो नहीं तो नहीं कि अगर बच्चे में कैलशम की कमी है तो ऐसा हो सकता है कि जब बच्चा रात में सोब थो इसके सिर प्रमाथे पर काफी ज्याधा पसीना है यह ऐख लखशड है कि कैलिशम की कमी papa कभल दिशे के बंचे में कमी हैं तो रात में सोटे टाइम उसको इसके सिर पे आ सकता है और दूसरा लग शड़ा है वो यह कि बच्य में भूग की कमी हो जाती है बैचे को भूग कम लगती आपको लगेगा कि मेरा बच्या कुंड नहीं खा रहा है कुछ समझ में और तो यह क केल lotus कि तो बच्चा बहुत जादा चिछरों सकता है ऐसा हो सकता कि आप को बच्चा हर चोटी-छोटी ती बात पे बहुत जादा चिर्च dewबाओं बहुत गुस्ता करें इस तरह से बच्छा स है तो यह कामी की वज़ेंसे साथ और बाथ मास्ने के स्टेज में है विकिते řils 17 सकता है तो बच्सक्राइब की स्टेज में हो अगर धात लेड रेड लेड बच्वथ की स्टेज में वह कुषे हैं तो कम्झोन हो सकती है जी हो लुदिस котором मचला है उसके चलने में भी देरी हो सकती है ये भी कैल्शम की कमी होने का ही एक लक्षड है और बच्चे में पैर दर्द की भी शिकायत हो सकती है खास करके जब बचा रात में सोने के लिए लेटे उस टाइम में बच्चे को जादा पैर में दर्द हो सकता है और ये दर्ड जो हर 2-4 दिन पे दर्ड निन पर अगर होता है तो इसका मतलब है कि आपके बच्छे में कैल्शम की कमी है जिस वजे से उसकी हड्यों में एक एठन् टी सन टाइब की होने लगती है जिसकी वजह से रोज हर 2-4 दिन पर बच्चे के पैर में दर्द होनी लगसा है तो ये भी कैलशियम की कमी कही एक कारण है और बच्चे में कैलशियम की कमी है तो आपके बच्चे की इम्निटी भी वीक हो सकती है और इसकी वज़े से बच्चा बार बार बीमार पड़ेगा क्योंकि बच्चे की रोग परती रोधक चमता उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए तो इस वज़े से बच्चा बहुत जल्दी बीमारी की चपेट में आएगा जल्दी जल्दी बीमार होगा काफी कमजोर सा लगेगा तो ये कुछ लक्षड थे जो मैंने बताए अगर इस तरह का कोई भी लक्षड आपके बच्चे में दिख रहा है तो हो सकता है शायद बच्चे में कैल्शम की कमी हो कैल्शियम की कमी से बच्चे में बहुत सारे नुक्सान हो सकते हैं बच्चे की ग्रोज सही से नहीं होगी बच्चे की हड्डियों का विकास अच्छा नहीं होगा तो इससे बच्चे के डिवर्मेंट में बहुत असर पड़ेगा तो इस वज़े से अब मैं आगे बता रही बच्चे को क्या क्या चीजे खिलानी चाहिए आपको सबसे पहले डेरी प्रोड़क्ट पे ध्यान देना है आप बच्चे को दूद जरूर दे क्योंकि कभी कभी ऐसा होता कि बच्चे जैसे ही एक दो साल फे ब्रस फीट करना उन्होंने छोड़ा तो वह दूद बिल्कुल ही मात्रा में कैल्शियम होता है अगर आप डेली बच्चे की डायट में शामिल करती है तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होगी और बच्चे को और बच्चे को बींस बींस वाली सबजियां दे और बच्चे को हरी मटर भी दे सकती हरी मटर में भी बहुत अच्छी मात्रा में कैल्σιयम पाए जाता है और भचेए को डालें दे सकती है क्योंकि डालों में प्रोटीन और कैल्शयम दोनों अच्छी मात्रहा में होता है तो अगर आप दालें क्याक़ की कमी पर्विकास की लिए जरूरी होता है लीडिया को आपstaw बचेचेद अग्षै मात्रा में calcium पाये जाता है जिसे बच्चे की calcium की कमी दूर हो जाएगी तो यह सारी चीज़े हैं इसको आप ध्यान से आपने सुन लिया होगा तो यह सभी चीज़े बच्चों की डियेट में जरूर शामिल करें अब बच्चे को अगर आप नॉन्विज देती हैं तो आप एक दे सकती हैं आप इस तरह की चीज़े जरूर दें तो इस सबसे बच्चे की calcium की कमी दूर हो जाएगी और बच्चे में जो भी चीज़े की कमी की वज़े से हुई हैं जो दिक्कते हो रही हैं जो पिमारी परेशानियां वह सब दूर हो जाएगी उमीद करती हूं कि वीडिय लगी होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर करें